Nagpur में आयोजित एक प्रोग्राम में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान आए थे। भाषण के दौरान उन्होंने कई पहलुओं पर रोशनी डाली थी। इस बात को लेकर संवाददाता संजय मीर इन्होंने आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ पदाधिकारियों से बातचीत की है। आइए देखते हैं।
दर्शकों नमस्कार, इस समय में बीसीएन की टीम भट्ट सभागृह के सामने में खड़े हैं। हम आपको बता दें कि हाल ही में सुरेश भट्ट सभागृह में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल साहब और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान जी आए थे एक कार्यक्रम के लिए। और इस समय में हमारे साथ में आम आदमी पार्टी के तमाम नेता यहाँ पर मौजूद है, जैसे कि विजय जी कुंभार है, आप देख सकते हैं, दीपक सिंघल जी है, धनंजय जी शिंदे है और खुद वानखेड़े जी हमारे साथ में हैं। तो आइए हम सीधा रुख करेंगे और उनसे जानना चाहेंगे कि किस प्रकार का यह कार्यक्रम हुआ है। सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे धनंजय शिंदे साहब से। धनंजय शिंदे साहब, ये बताएं कि जिस प्रकार से आज केजरीवाल साहब का ये जो प्रोग्राम हुआ है, कितनी ऊर्जा लोग लेके गए हैं यहाँ से?
लोग नहीं बल्कि पूरा nagpur और साथ में विदर्भ में एक बहुत सकारात्मक ऊर्जा निर्माण हुई है। आज हमारे राष्ट्रीय नेता और संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद भाई केजरीवाल और साथ में ही पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान जी, उन्होंने जो विचार रखे, मेरे ख्याल से उन्होंने nagpur और विदर्भ में रहने वाले ही नहीं बल्कि महाराष्ट्र में रहने वाली हर आम आदमी के दिल की बात कही है। शिक्षा के बारे में उन्होंने कहा, आरोग्य के बारे में उन्होंने कहा, भ्रष्टाचार के बारे में ख-, खिलाफ क्या चल रहा है उसके बारे में कहा, बिजली के बारे में कहा, पानी के बारे में कहा। तो ये सब यहाँ के रहने वाले जनता के ज़िंदगी के जुड़े हुए मुद्दों के बारे में उन्हें कहा। तो इसलिए जनता को ऐसा लगा, हमने काफ़ी लोगों से बात की कि ये तो अपनी, ये तो अपना आदमी है, ये अपनी बात कर रहा है, ये अपने इश्यूज़ के बारे में बात कर रहा है। तो काफ़ी सकारात्मक ये आज की बैठक हो गई।
बिल्कुल, इस समय हमारे साथ में दीपक, अ, सिंगला जी भी है, उनसे भी जानना चाहेंगे। दीपक जी, ये बताइए कि आज ये जो कार्यक्रम हुआ है, ये बात तो एक बात तो तय थी कि लोगों में काफ़ी उत्साह नजर आया, लेकिन क्या है ये उत्साह बरकरार रखने के लिए क्या और केजरीवाल साहब या उनकी जो पार्टी लाइन के जो बाकी लोग हैं, क्या वे हमेशा कार्यकर्ता या समाज में अपनी विजिट करते रहेंगे?
बिल्कुल, पहले तो सबसे पहले लोकमत को गोल्डन जुबली की शुभकामनाएं। उनकी गोल्डन जुबली के उपलक्ष्य में आज अरविंद जी, भगवंत मान जी और हमारे राघव भाई सब यहाँ पे आए थे। आ, जो आज ऊर्जा पैदा हुई है, जो आज लोगों में जो उत्साह था वो देखने वाला था। आज लोग वहाँ पे अंदर हॉल के अंदर आप भी थे, हम भी बैठे थे, बड़ा अच्छा उत्साह था, लोग बहुत उत्साहित थे। और उस उत्साह को कायम रखने के लिए जो आपने कहा, टीम तो आती रहेंगी, नेता हमारे आते रहेंगे। और अब हमें महाराष्ट्र में भी आने वाले समय में जो चुनाव, जब न-, निकाय के चुनाव हैं, निगम के चुनाव हैं, महानगर पालिका के चुनाव हैं, उनमें बहुत मजबूती से और बहुत मजबूती से आम आदमी पार्टी उनमें लड़ेगी और जीत के भी आएगी।
बिल्कुल, काफ़ी अच्छी जानकारी इस समय में हमारे साथ में दीपक, अ, सिंगल जी थे, जिन्होंने सिंगला जी थे, जिन्होंने ये जानकारी दी। अब हम सीधा रुख करेंगे, विजय कुमार जी हमारे साथ में है। विजय जी, ये बताइए आपको कै-, क्या कैसा महसूस कर रहे हो और क्या कार्यकर्ताओं की प्रतिक्रियाएं आ रही हैं आपके पास?
देखिए, अरविंद केजरीवाल का दूसरा नाम ही सकारात्मक ऊर्जा और सक्सेस है। अरविंद केजरीवाल जहाँ भी जाते हैं उस वहाँ की जनता वहाँ के लोगों को अपना लेते हैं। उनको लगता है कि अरविंद केजरीवाल मतलब मैं ही अरविंद केजरीवाल हूँ। ऐसी ऊर्जा आने के बाद वो जहाँ कहीं भी जाते हैं वहाँ के लोगों को एक भरोसा आता है कि हम यहाँ जीतने वाले हैं। और हमारे कार्यकर्ता उत्साह, कार्यकर्ता का उत्साह रहा तो आपने देखा है, उनको पता है कि अरविंद केजरीवाल एक बार यहाँ आए तो सिर्फ nagpur में आए, इसका मतलब सिर्फ nagpur के, के लिए वो संदेश नहीं था, वो सारे महाराष्ट्र के लिए संदेश था। और सारा महाराष्ट्र इससे एक सकारात्मक ऊर्जा लेगा और अरविंद केजरीवाल को जो चाहते, जैसा चाहते वैसा महाराष्ट्र सारी दुनिया को यहाँ के कार्यकर्ता देंगे, इसका मुझे भरोसा है।
आजकल जैसे ये प्रोग्राम हुआ तो हमने ये देखा कि जो यहाँ पे दर्शक थे उनमें काफ़ी उत्साह बना हुआ था और हर किसी के प्रति अरविंद केजरीवाल साहब हो या भगवंत मान सिंह साहब हो या फिर आम आदमी पार्टी हो, उनके लिए कहीं ना कहीं खुशी का इजहार करते हुए लोग दिखाई दे रहे थे। देवेंद्र फडणवीस भी हमारे साथ में जो हमेशा का, काफ़ी अच्छा आंदोलन करते रहते nagpur शहर में, उनके देवेंद्र वानखेड़े साहब इस समय हमारे साथ में आइए, उनसे जानना चाहेंगे कि उन्हें कैसा लगा। ये बताइए कि आ, इस बार केजरीवाल साहब आए, लेकिन आपके जो बड़े नेता हैं वो कभी दिखाई नहीं देते, क्या आपके इसके बाद आपके नेता आते रहेंगे?
बिल्कुल, आज हम बोलेंगे कि दुग्ध शर्करा योग था। अरविंद जी भी थे और भगवंत मान जी भी थे, उनके साथ साथ आज हमारे राघव चड्ढा जी भी थे। तो सभी बड़े नेता आज nagpur में थे। nagpur में, nagpur जिले से पूरे विदर्भ से लोग आज एक प्रोग्राम सुनने के लिए आए थे और लोगों में काफ़ी ऊर्जा, एकदम ऊर्जा लेकर लोग बाहर निकले हैं। और मुझे लगता है अभी ये जो आज की ऊर्जा थी और लोगों का जो उत्साह अरविंद जी ने देखा, बिल्कुल अरविंद जी इसके बाद बार-बार विदर्भ में आएंगे, महाराष्ट्र में आएंगे। और जिस प्रकार से पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी, जनता के मुद्दों को लेकर वहाँ आंदोलन चला और वहाँ से पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी, उसी प्रकार से आने वाले समय में कारपोरेशन हो या नगर परिषद, नगर पंचायत हो, वहाँ पर भी आम आदमी की सरकार बनेगी और दिल्ली मॉडल महाराष्ट्र में जल्दी आएगा।
राजनीति इसको कहते हैं कि घेराबंदी करते हैं और आम आदमी पार्टी ने धीरे-धीरे अलग-अलग स्टेट से, अलग-अलग प्रांतों से घेराबंदी करते हुए वे नजर आ रहे हैं। बहुत जल्द महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के विदर्भ, विदर्भ के nagpur में भी इसी प्रकार की रणनीति अख्तियार की जाएगी, जिसके बाद लोगों में काफ़ी उत्साह, कार्यकर्ताओं में उत्साह है और हो सकता है कि आने वाले दिनों में स्थानिक स्वराज संस्था के जो चुनाव जो होने जा रहा है उसके अंदर बड़े पैमाने पर आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार जीत हासिल कर सकते हैं, बशर्ते इसके लिए सबने, सबने मिलजुल कर काम करना होगा, नेताओं ने संपर्क बनाए रखना होगा और आम आदमी पार्टी का जो वादा है वो लोगों के दिल तक उतरना होगा। यही समय की मांग है। भट्ट सभागृह से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरा, BCN news nagpur।
Studio.